प्रफिर्ट कभी कभी इतिफाक में गोलु चाचा मांगेंगे गुन-गुन से ही माफी दरसल गोलु चाचा अब गुन-गुन को और देख लेते हैं अर्मान के सांथ और वो इसतना खुश देखकर उस पर भढ़क जाते हैं कि तुम तो हमारे अनुको भूली गई हो सबने हमें कहा गी मतलबी हो तुम यह हो वो लेकिन हमने हमेशा तुमारा साथ धिया लेकिन देखो कितने से दिनों में तुमने अनुको बूलाकर किसी और का हथ थाम लिया है गुन-गुन यहापर कुछ नहीं बोलती हुए उन्हें समझाने कोशिच करती है लेकिन वो एक बा और उसकी अपने अच्छान उसे याद आ गई है और अब वो गुन-गुन के लिए भागने कोशिश करेगा लेकिन रबस्ती वाले उसकी जबरदस्ती शादी करवाने कोशिश करते हैं देखने को लेगा अनुबव याँ मंदब से भागते नजर आएगा और गुन-गुन उसे बचाते नजर आने वाली हो और अर्मान भी इसके बाद उसे लेकर घर पहुंचेंगे जहापर गुल चाचा एक बार फिर से गुन-गुन पर भढ़कते नजर आते हैं लेकिन देखकर यहाँ पर सभी के सभी गुन-गुन से भावी बांगते हैं और एक बार फिर से गुन-गुन का प्यार ही जीत जाता है इसके बाद घर वाले अब गुन-गुन को अपनी बहु के तोर पर अपनाएंगे और फिर से दूम दामशी शादी करवाएंगे